Daily current news में अभी की खबर है, क्या है फ्रांस में सहवास? हालिया खबरों के अनुसार फ्रांस आगामी दो दौर के मतदान के बाद एक नई National Assembly का चयन करेगा, जिसमें इस बात की पूरी संभावना है कि फ्रांस के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री एक ही पार्टी से नहीं होंगे। इस घटना को सहवास कहते हैं, जो फ्रांस के पांचवें गणराज्य में परिवर्तन के बाद से केवल तीन बार घटित हुई है। चलिए अब जानते हैं फ्रांस में सहवास के बारे में। ऐसी स्थिति में फ्रांस के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री अलग अलग दलों से संबंधित होते हैं। इस व्यवस्था में यह संभावना रहती है कि फ्रांसीसी विधानमंडल में राष्ट्रपति का विरोध करने वाली पार्टी या गठबंधन बहुमत में हो। ऐसी परिस्थिति में राष्ट्रपति को विरोधी पार्टी के किसी नेता को प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त करना पड़ता है, जिसे संसद में बहुमत प्राप्त होता है। फ्रांस में सहवास की स्थिति बहुत ही दुर्लभ है और हमेशा ही विवादों से घिरी रही है। बता दें कि फ्रांस में अब तक यह स्थिति केवल तीन बार 1986 से 88, उन्नीस सौ तिरानवे से पंचानवे और उन्नीस से 2002 के मध्य देखने को मिली है। चलिए अब जानते हैं पांचवें गणतंत्र के बारे में। फ्रांस में वर्तमान राजनीतिक शासन पांचवा गणराज्य कहलाता है, जो पहली बार साल उन्नीस में लागू हुआ था। इससे पहले फ्रांस में 1946 से उन्नीस तक चौथा गणराज्य अस्तित्व में था, जो एक संसदीय प्रणाली थी। इस प्रणाली में सत्ता मुख्य रूप से संसद के निचले सदन में केंद्रित थी। उन्नीस के नए संविधान द्वारा फ्रांस में पांचवें गणतंत्र की शुरुआत हुई, जिसमें मंत्रिमंडल की कार्यकारी शक्ति को बहाल किया गया। वहीं साल उन्नीस सौ बासठ से फ्रांसीसी राष्ट्रपति को सीधे लोकप्रिय वोट द्वारा चुना जा रहा है, जबकि यहाँ का प्रधानमंत्री National Assembly में सबसे बड़ी पार्टी या गठबंधन का नेता होता है। बता दें कि फ्रांस में एक अर्ध अध्यक्षीय प्रतिनिधि संसदीय लोकतंत्र व्यवस्था मौजूद है, जिसमें राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री की भूमिका को स्पष्ट रूप से परिभाषित किया गया है। गौरतलब है कि फ्रांसीसी राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है तथा वे राज्य प्रमुख एवं सशस्त्र बलों के कमांडर के रूप में कार्यभार संभालते हैं। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। फ्रांस में सहवास के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, ऐसी स्थिति में फ्रांस के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री एक ही पार्टी से संबंधित होते हैं। दो, अब तक फ्रांस में यह स्थिति केवल तीन बार देखने को मिली है। तीन, ऐसी परिस्थिति में राष्ट्रपति अपने ही पार्टी के किसी नेता को प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त करते हैं। उपर्युक्त में से कितने कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।